हेलो बच्चों, welcome to gradeupgrade. तो अभी प्रीवियस वीडियो में ही हम लोग ने क्या डिस्कस किया था, Synthetic Division Method के बारे में डिस्कस किया था, कैसे Synthetic Division Method से हम क्या निकालते हैं, हमारा क्वोशंट एंड रिमाइंडर निकालते हैं। ओके, अभी हम लोग लीनियर मेथड से क्या करेंगे, इस एक्सरसाइज को करेंगे। ज्यादा नहीं करूंगा मैं, दो तीन सम करूंगा जिससे आपको पता चल जाए कि लीनियर मेथड होता क्या है, because linear method को यूज करना थोड़ा मुश्किल होता है, समझना थोड़ा मुश्किल होता है, बट मैं ट्राई करूंगा कि आप तक मैं कन्वे कर पाऊं कि लीनियर मेथड कैसे किया जाता है, ताकि आपको ऐसा ना लगे कि लीनियर मेथड करना ही नहीं चाहिए। ओके, कभी भी याद रखना, अगर कोई भी टॉपिक स्कूल में उम्मीद भी होता है ना, फिर भी वो टॉपिक को करिए, because आप मैथ्स सिर्फ उस पर्टिकुलर ईयर के लिए नहीं पढ़ रहे हो, आप लाइफ के लिए पढ़ रहे हो। सो, ऐसा नहीं कि भाई हम लोग को बोला ही नहीं यार, हमारे तो स्कूल में आ ही नहीं रहा है, because आप पढ़ाई, आपका मेन पर्पस मार्क्स स्कोर करना नहीं है, आपका मेन पर्पस है एजुकेशन का कि आप नॉलेज गेन कर सके, तो नॉलेज के लिए आपको पढ़ना है। ओके, सो देखिए क्या वीडियो है यहाँ, क्या सम है यहाँ पर, two m square minus three m plus ten divide by m minus five. अब देखिए लीनियर मेथड किया कैसे जाता है, समझिएगा थोड़ा सा। हम लोग डिवाइजर को, सॉरी डिविडेंड को एक साइड लेंगे। अब मुझे क्या करना है पता है क्या, ये जो डिविडेंड है ना, डिविडेंड का फॉर्मूला क्या है, divisor into quotient plus remainder. अब हम लोग क्या करेंगे पता है क्या, इस पूरे सिनेरियो को किसमें कन्वर्ट करने जाएंगे, divisor into quotient plus remainder. अब तुम बोलोगे कैसे, ओके, तो इसका मेथड कैसे होता है। देखो यहां पर एक चीज याद रखो, डिवाइजर, डिवाइजर क्या है, m minus five है। तो यहां पे एक चीज क्लियर है कि मेरे को m minus five यहां पर मिलना चाहिए, वो भी मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में मिलना चाहिए। ओके, मुझे मल्टीप्लिकेशन में चाहिए क्वोशंट इनटू क्या चाहिए मेरे को, क्वोशंट इनटू डिवाइजर चाहिए। ओके, अब देखो पिछले साल अगर आप लोग ने फैक्टराइजेशन किया रहेगा, 8th Std में था आपको फैक्टराइजेशन, तो आपको फैक्टराइजेशन में याद होगा कि एक टर्म ब्रैकेट माइनस प्लस दूसरा टर्म और सेम ब्रैकेट, जो सेम ब्रैकेट होता है तो उसको अपन एक बार लिखते हैं और जो बाहर के टर्म्स होते हैं उनको एक बार लिखते हैं। अगर आपको नहीं याद आता रहेगा तो टेंशन मत लीजिए, आप इस वीडियो को भी पॉज कर कर मेरा जो अपकमिंग दो तीन वीडियो के बाद वापस से मैं फैक्टराइजेशन सिखाऊंगा तुमको, इस चैप्टर में भी है, तो आपको और क्लैरिटी आएगी। तो आप वो वीडियो देखकर ये वीडियो देखने आएंगे तो भी आपके लिए क्या होगा, बेनिफिट होगा, because हमें फैक्टराइजेशन का हल्का सा एक तड़का यूज होने वाला है। ओके, सो देखिए यहाँ पे मुझे अंदर क्या चाहिए, m minus five चाहिए, ठीक है। तो करते कैसे हैं, देखो ये टू एम स्क्वायर है, टू एम स्क्वायर है। अब तुमको सोचना क्या है पता है क्या, टू एम स्क्वायर के बाजू में मैं ऐसा नंबर या वेरिएबल लिखूं कि जब मैं कॉमन निकालूं ना तो अंदर मुझे m माइनस फाइव मिले। अगेन बोल रहा हूं मैं, टू एम स्क्वायर के बाजू में ऐसा नंबर या वेरिएबल लिखना है ना कि जब मैं उन दोनों टर्म में से कुछ कॉमन निकालूं ना तो अंदर क्या मिले मुझे, m माइनस फाइव मिले। देखो यहाँ पे टू एम स्क्वायर है तो हम टू एम कॉमन निकालेंगे तो अंदर m मिलेगा ना मुझे, तो इसका मतलब मुझे यहाँ क्या लेना पड़ेगा, टेन एम लेना पड़ेगा ना, बिकॉज यहाँ से भी तो टू एम निकलेगा तो अंदर क्या बचेगा, फाइव बचेगा ना। समझ रहा है क्या? टू एम स्क्वायर के बाजू मैंने माइनस टेन एम क्यों लिया, बिकॉज मैंने क्या बोला, ऐसा नंबर या ऐसे टर्म मुझे बाजू में लेना जब मैं कॉमन निकालूं तो अंदर क्या मिले मुझे, एम माइनस फाइव मिले। ठीक है, अब माइनस टेन एम को कैंसिल कौन करेगा, plus ten m, minus three m ये तो ऑलरेडी है ना, और प्लस टेन। ठीक है, so two m square minus ten m को इसी लेंगे हम लोग, प्लस सेवन एम। अब सेवन एम के बाजू में मैं ऐसा नंबर लूं या ऐसा टर्म लूं कि जब मैं उसमें से कुछ कॉमन निकालूं तो अंदर m माइनस फाइव मिलना चाहिए। अब देखो यहां पे मुझे m चाहिए ना, कॉमन क्या निकालूंगा, सेवन, तो इसके बाजू में भी जो नंबर लूंगा उसमें से जब मैं सेवन कॉमन निकालूं तो अंदर क्या मिले, फाइव मिले। तो इसके बाजू में मैं क्या लूंगा, minus thirty five, seven common निकालूंगा तो एम माइनस फाइव ही बचेगा ना। अब माइनस थर्टी फाइव कैंसिल कौन करेगा, plus thirty five and plus ten. अब इनको कुछ नहीं करना है, ठीक है। चलो अब हम लोग अपने स्टेप पे आते हैं। इधर से कॉमन क्या निकाल लिया, टू एम, तो अंदर क्या बचा, एम माइनस फाइव। इधर से कॉमन क्या निकाल लिया, सेवन, अंदर क्या बचा, एम माइनस फाइव। ये हो गया मेरा thirty five plus thirty five plus ten that is forty five. देखो ये फैक्टराइजेशन का लॉजिक है कि जब दो टर्म मल्टीप्लाई करते हैं सेम ब्रैकेट को, तो वो बाहर वाले टर्म्स को एक साथ ले लो और जो रिपीट हो रहा है उसको एक बार ले लो, और ये तो बाहर का वैसे का वैसा रहेगा। देखो ना बेटा, divisor into quotient plus remainder. अभी जस्ट प्रीवियस वीडियो में तुमने सिंथेटिक में देखा रहेगा, तुमको क्वोशेंट क्या मिला, यही मिला ना, रिमाइंडर क्या मिला, क्लियर हुआ? ओके, कोई डाउट इसमें? ठीक है, अब देखो जिनको नहीं समझा रहेगा वो एक और सम ध्यान देंगे तो आपको सेकंड वाले सम में थोड़ा सा और चीजें समझेंगे। ओके, तो देखिए अभी सेकंड सम समझते हैं, तो चलो सेकंड सम शुरू करते हैं। ओके, सो देखिए सेकंड सम क्या है मेरे पास, सेकंड सम है मेरे पास x raise to four, ध्यान देना बड़ा समझाएगा बिकॉज रेज टू फोर है ना, plus two x cube plus three x square plus four x plus five divide by x plus two. अब मैंने क्या बोला, डिविडेंड को एक साइड ले लेने का, डिविडेंड को एक साइड ले लेने का और क्या करने का, उसको divisor into quotient plus remainder के, रिमाइंडर के फॉर्म में क्या करने का, कन्वर्ट करने का। मैंने क्या बोला हूं अभी, इधर क्या है x प्लस टू, तो मुझे यहां पे क्या चाहिए x प्लस टू, ठीक है। अब x रेज टू फोर के बाजू में ऐसा टर्म लूंगा जो जब मैं x रेज टू फोर से कुछ कॉमन निकालूं तो क्या मिले, अंदर x प्लस टू मिले। तो अंदर देखो मैं क्या लूंगा, प्लस टू एक्स क्यूब लूंगा, समझ रहे हैं, टू एक्स क्यूब ही लूंगा ना बेटा, क्योंकि मैं एक्स क्यूब कॉमन निकालूंगा तभी तो एक्स प्लस टू मिलेगा ना अंदर। और एक्स क्यूब को कैंसिल कौन करेगा, माइनस टू एक्स क्यूब, और ऑलरेडी यहां पर कौन है, plus two x cube plus three x square plus four x plus five, cancel हो गया। तो इधर क्या, तुम बोलोगे सर पहले ही तो वहां पे टू एक्स क्यूब था ना, तो आपको ऑलरेडी लेने की जरूरत क्यों थी? बेटा कोई सब में होता है, कोई सब में नहीं होता, तो हम एक ही फॉर्मेट फॉलो करेंगे ना। ओके, अब इधर कौन बचा, थ्री एक्स स्क्वायर। अब मैंने क्या बोला, इसके बाजू में ऐसा टर्म लीजिए कि जब मैं कॉमन निकालूं तो एक्स प्लस टू बचे। अब यहां मुझे एक्स चाहिए तो मैं थ्री एक्स कॉमन निकालूंगा, तो यहां पे मैं क्या ले लेता हूं, सिक्स एक्स ले लेता हूं ना, बिकॉज थ्री एक्स निकालूंगा तो टू ही बचेगा ना, और सिक्स एक्स को कौन हटाएगा, माइनस सिक्स एक्स, और ये तो यहाँ पे है ही, ठीक है। तो ये हो जाएगा x raise to four plus two x cube, ये तो दो की जोड़ी है, three x square plus six x, ये दो की जोड़ी है, ये माइनस टू एक्स। अब इसके बाजू में ऐसा क्या लूं कि जब मैं कॉमन निकालूं तो मुझे क्या मिलना चाहिए, x प्लस टू मिलना चाहिए, तो मैं लूंगा minus four, because minus two निकालूंगा, माइनस टू है ना यहाँ पे, तो यहाँ से भी तो माइनस निकालूंगा तभी तो प्लस होगा ना, और माइनस फोर को कैंसिल कौन करेगा, प्लस फोर, और फाइव तो है ही ना। अब देखिए ये दो की जोड़ी, एक्स क्यूब बाहर ले लिया, अंदर क्या बचा एक्स प्लस टू, ये दो की जोड़ी बाहर क्या ले लिया थ्री एक्स, तो अंदर क्या बचा एक्स प्लस टू, ये दो की जोड़ी बाहर क्या ले लिया माइनस टू, अंदर बचा एक्स प्लस टू और अंदर बचा प्लस नाइन। पिछला सम उठाकर देख लेना, यही मिलेगा आपको। अभी एक्स प्लस टू एक बार ले लूं, डिवाइजर मिल गया, क्वोशंट क्या हो जाएगा मेरे लिए x cube plus three x minus two, और रिमाइंडर क्या हो गया मेरे लिए nine. This is my remainder and this is my quotient. ये तो बताने का जरूरत ही नहीं है, आप खुद देख रहे हो कि ये आपके लिए क्या है, डिवाइजर है।
समझा? कोई डाउट इसमें? ओके, अब चलिए आपके लिए एक और सम कर देता हूं, थर्ड वाला सम जिसमें थोड़ा मिसिंग है तो आपको थोड़ी चीजें समझ है। ओके, जैसे कि आपके पास क्या है वहां पर, y cube minus two one six divide by y minus six, ठीक है। अब अगेन वही y cube के बाजू में ऐसा नम लूं मैं कि जो मुझे कॉमन निकालो तो y minus six दे, तो मैं क्या लूंगा माइनस सिक्स वाई स्क्वायर, सही कि नहीं? Because तभी तो मैं वाई स्क्वायर कॉमन लूंगा तो y minus six मिलेगा, और इसको हटाएगा कौन, six y square minus two one six, ठीक है। तो ये एक जोड़ी बन गया y cube minus six y square. अब देखो सिक्स वाई स्क्वायर के बाजू में ऐसा टर्म लूं कि जब मैं कॉमन निकालूं तो y minus six मिले, तो मैं क्या लूंगा माइनस थर्टी सिक्स वाई, ठीक है। अब आगे क्या आ जाएगा plus thirty six y minus two one six. Okay, अब तुम ध्यान से देखोगे ना तो यहाँ पे दो दो की जोड़ी ऑलरेडी बन चुकी है। अब देखो यहाँ से अगर मैं थर्टी सिक्स कॉमन निकाल लिया तो y minus two one six ही मिले, y minus six ही मिलेगा ना मुझे, because अगर टू वन सिक्स को थर्टी सिक्स से डिवाइड करेंगे तो सिक्स ही मिलता है ना। सो देखो यहाँ से कॉमन निकाल लिया क्या मैंने वाई स्क्वायर, तो अंदर क्या बच गया y minus six, इधर से ले लिया प्लस सिक्स वाई, अंदर क्या बच गया y minus six, यहाँ से ले लिया प्लस थर्टी सिक्स, अंदर क्या बच गया y minus six. तो देखो y minus six common हो जाएंगे सारे के सारे, और क्या हो जाएगा y square plus six y plus thirty six, और रिमाइंडर कुछ नहीं है तो जीरो, कुछ बचा ही नहीं ना, सो रिमाइंडर, और ये हो गया मेरे लिए क्वेश्चन। क्लियर हो गया बच्चों? करने को तो बाकी तीन सम भी कर सकता हूं, मेरे लिए तो पीनट है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बट आप लोग ट्राई करें और आप लोग बताओ। और मैंने क्या बोला हूं, हर वीडियो में बोल रहा हूं कि अगर आपके जो भी डाउट्स रहेंगे, हमारा Instagram पेज है, आप उसे फॉलो करके आप फॉलो करके रख सकते हैं, और जब भी आपको डाउट रहेगा आप कुछ डीएम भेज सकते हैं फोटोज का। अगर बहुत सारे डाउट्स हमारे पास, अगर more than five ten doubts collect हो गए तो हम लोग जिस बच्चे का भी डाउट रहेगा उसका नाम लेकर हम यहाँ पे उसका डाउट सॉल्व कर देंगे और उसके लिए एक पर्टिकुलर वीडियो बनाकर बना देंगे और आपको लिंक भेज देंगे और यूट्यूब पे तो अपलोड करेंगे, और आपने सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन दबाया तो आपको तो वीडियो खुद ब खुद पता चल जाएगा आ गया है। ओके, बट आपको डाउट्स पूछना पड़ेगा। ओके, और आप जब डाउट पूछेंगे तो उसके एक हफ्ते बाद ही वीडियो आ पाएगा। ओके, तो इसके लिए जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी डाउट आप पूछ लीजिएगा कुछ भी का। ओके, बट मैंने क्या बोला, मोर देन फाइव टेन डाउट्स आएंगे तो ही वो वीडियो बनाया जाएगा। ओके, सो देखो मैं क्या बोल रहा हूं, तो हमारा ये एक्सरसाइज खत्म हुआ। प्रीवियस वीडियो में हमने सिंथेटिक किया था, ये वीडियो में हमने लीनियर किया, हमने क्वोशंट और रिमाइंडर निकालने का दोनों मेथड सीख लिया दोनों मेथड से। उसके पहले हमने ट्रेडिशनल मेथड किया था पिछले एक्सरसाइज में, तो हमने मतलब डिवीजन के सारे मेथड कर लिए। अब अगला एक्सरसाइज बहुत ही शॉर्ट एक्सरसाइज है, फटाक से वो तो आठ दस मिनट के अंदर वो आप कंसेप्ट समझ जाओगे, बट असली मेहनत उसके अगले दो एक्सरसाइज में है, ठीक है। तो अगले एक्सरसाइज को ध्यान से पढ़िएगा, ध्यान से समझिएगा, तभी आपको अगला एक्सरसाइज का समझेगा, ठीक है। अभी थोड़ा आराम करिए और आराम के आराम के साथ एकदम वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.